Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे IBPS PO और clerk और दूसरे सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए फिलर्स के कुछ क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस हाईली इंपॉर्टेंट रहेंगे सभी बैंकिंग एग्जाम्स के लिए और सभी इंश्योरेंस एग्जाम्स के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इन क्वेश्चंस को देखते हैं। और यदि आप adda 247 की टेस्ट सीरीज से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो वो आप ले सकते हैं, इसके, इसके थ्रू आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए, ये है फर्स्ट क्वेश्चन और यहाँ से हम पढ़ेंगे इस क्वेश्चन को, और ये है इसके ऑप्शन। ये एक डबल फिलर का क्वेश्चन है। The government is pursuing a two prong strategy on sources while trying to cut energy dependence. देखिए, यहाँ पर गवर्नमेंट क्या कर रही है? गवर्नमेंट यहाँ पर सोर्सेज को कुछ करना चाहती है, जो सोर्सेज हैं उसको वो अच्छे तरीके से यूज करना चाहती है। ऐसा गवर्नमेंट क्यों करना चाहती है? Because government is trying to cut energy dependence. Government चाहती है कि एनर्जी के जो सोर्सेज हैं उसके ऊपर उनका जो डिपेंडेंस है, जो निर्भरता है, वो कम हो। ठीक है, तो ऐसा करने के लिए हम सोर्सेज के साथ क्या करेंगे? क्या हम सोर्सेज को रेक्टिफाई करेंगे? रेक्टिफाई का अर्थ होता है किसी चीज को बदलना या चेंज करना, ठीक है, या हम सोर्सेज को एम्पलीफाई करेंगे। देखिए, कुछ ऐसे वर्ड कॉम्बिनेशंस होते हैं जो आपको देखते ही पता पड़ जाएगा कि यहां पर ये वर्ड नहीं आ सकता। जैसे रेक्टिफाई का मतलब होता है किसी गलती को सुधारना, तो यहां पर उस सेंस में रेक्टिफाई कहना सही नहीं होगा। एम्पलीफाई करना किसी, किसी चीज की आवाज को बढ़ाना, ठीक है। डाइवर्सिफाई करना मतलब उसके जो सोर्स, उसके जो आ, उसका जो स्कोप है उस स्कोप को बढ़ाना, ठीक है, डाइवर्सिफाई। पैसिफाइंग मतलब शांत करना, और सेडुलसनेस का मतलब होता है, सेडुलस का अर्थ होता है आ, कोई व्यक्ति यदि डेडिकेटेड है या डिलीजेंट है तो उसको हम बोलते हैं सेडुलस। तो अब आप खुद ही सोचिए कि यहां पर क्या आ सकता है। The government is pursuing two prong strategy on, मतलब उसकी जो strategy है वो किस चीज पर है? वो है डाइवर्सिफिकेशन पर। क्योंकि यदि आप सोर्सेस को डाइवर्सिफाई करेंगे, अलग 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 फील्ड्स में उसको यूज करेंगे, तो उसको काफी इफेक्टिवली आप यूज कर सकते हैं और इससे एनर्जी डिपेंडेंस में आपको मदद मिलती है। तो सी यहां पर आपका सही आंसर होगा। इस तरह के क्वेश्चंस बैंक clerk एग्जाम में काफी पूछे जाते हैं, लेकिन BANK PO एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब देखिए, यहां हम देखते हैं, और ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, the restructuring of the airlines had become. Restructuring मतलब किसी चीज को दोबारा से स्ट्रक्चर करना, दोबारा से अपने पैरों पर खड़ा खड़ा करना, क्योंकि वो चीज बेकार हो चुकी है, यूजलेस हो चुकी है, आउटडेटेड हो चुकी है, इसलिए किसी चीज को हम रीस्ट्रक्चर करते हैं। तो restructuring of the airlines had become मतलब हैड का मतलब है पास्ट टेंस, तो रीस्ट्रक्चरिंग को हम पास्ट टेंस में यूज कर रहे हैं, हैड बिकम। अब बिकम के बाद हम क्या लगाते हैं? हैड बिकम मतलब यहाँ पर आप एडजेक्टिव लगा सकते हैं, जैसे it, it, it had become necessary, it had become important, इस तरीके से। तो यहाँ पर एक एडजेक्टिव आप लगा सकते हैं और एडजेक्टिव जो आएगा उसका अंदाजा आप आगे वाला सेंटेंस जो पढ़ते हैं उसको, उसको पढ़ के आप लगा सकते हैं। As the organisation had been in the red for the past eight years. देखिए इन द रेड ये एक फ्रेज है, in the red. In the red का अर्थ होता है कोई चीज खतरे में है, ठीक है, और वो कंपनी आठ साल से खतरे में थी। The restructuring of the airlines had become, ठीक है, उसकी रीस्ट्रक्चरिंग जरूरी हो गई थी क्योंकि वो खतरे में थी। कंपनी की रिस्ट्रक्चरिंग जरूरी हो गई थी क्योंकि वो खतरे में थी। और खतरे में कब, कितने टाइम से थी? फॉर द पास्ट एट ईयर्स। तो यहाँ पर आप क्या लगाएँगे? The restructuring of the airlines had become necessary. यहाँ पर एक ऐसा वर्ड आना चाहिए जो नेसेसरी का इक्विवेलेंट हो, और नेसेसरी का इक्विवेलेंट वर्ड इसमें कौन सा है? इनएविटेबल। इनएविटेबल का अर्थ होता है अनिवार्य। इनएविटेबल का अर्थ होता है अनिवार्य। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका अनिवार्य, ठीक है। अब हम इस इनके मीनिंग्स देखते हैं। इनवेसिव का क्या मतलब है? इनवेसिव का मतलब है tending to spread very quickly, जो चीज जल्दी से फैलती है, तो ये इसका तो कोई सेंस नहीं है। इनविंसिबल मतलब जिसको जीता नहीं जा सकता, तो कोई सेंस नहीं है। इनवाइटी मतलब जिसको आमंत्रित किया है उसको हम बोलते हैं इनवाइटीज, ठीक है। इनएविटेबल मतलब अनिवार्य, और अनअटेनेबल जिसको अटेन नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर सही आंसर होगा आपका इनएविटेबल। इनएविटेबल यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The Supreme Court barred nine. Supreme Court ने बार कर दिया, मतलब उनको प्रतिबंधित कर दिया, ठीक है। बार्ड नाइन, ठीक है, कांग्रेस लेजिस्लेटर्स, कांग्रेस लेजिस्लेटर्स को बार्ड कर दिया। तो यहाँ पर कांग्रेस लेजिस्लेटर क्या है? एक नाउन है। लेजिस्लेटर क्या है? एक नाउन है। कांग्रेस एक एडजेक्टिव है। यानी लेजिस्लेटर कौन से लेजिस्लेटर? जो कांग्रेस के हैं। तो लेजिस्लेटर यहाँ पर एक नाउन है और कांग्रेस उसको मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। तो कांग्रेस जो हुआ वो एक एडजेक्टिव हुआ और लेजिस्लेटर जो हुआ वो एक नाउन हुआ। तो यहाँ पर इस नाउन से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए आपको, मतलब लेजिस्लेटर से रिलेटेड आपको एक वर्ड चाहिए, ठीक है। तो लेजिस्लेटर से रिलेटेड वर्ड आपको यहाँ पर चाहिए। अब इससे रिलेटेड हम वर्ड च-, अ, पढ़ते हैं, देखते हैं। असेंटेटेड, असेंटेटेड मतलब जो एग्री हुए हैं, जो यदि एग्री हुए हैं किसी मत पर तो उसको हम बार क्यों करेंगे।
कोई व्यक्ति, कोई लेजिस्लेटर यदि असेंटेड है, यदि अग्री हुआ है तो उसको हम बार नहीं करेंगे। ये कॉमन सेंस अप्रोच है। सीडेंट्री का अर्थ होता है सिटिंग जॉब। तो सीडेंट्री कांग्रेस लेजिस्लेटर को नॉर्मली बार नहीं किया जाता। लेजिस्लेटर जो होते हैं वो बैठने का काम नहीं करते, तो ये यहाँ पर टोटली आउट ऑफ, uh, क्वेश्चन है। अमेंडमेंट नहीं आएगा क्योंकि अमेंडमेंट तो अपने आप में ही एक नाउन है, लेकिन वहाँ पर एक एडजेक्टिव लगाना है। सम भी नहीं आएगा। The Supreme Court barred nine some, ऐसे आप नहीं बोल सकते, या तो आप सम बोलेंगे या नाइन बोलेंगे, तो सम का कोई सेंस नहीं है। अब देखिए डिसीडेंट क्या होता है। डिसीडेंट एक पॉलिटिकल वर्ड है, पॉलिटिकल फील्ड में ये वर्ड चलता है, जो असंतुष्ट होते हैं, ठीक है, जो किसी पार्टी की नीतियों से असंतुष्ट होते हैं उनको हम बोलते हैं डिसीडेंट। तो यदि कोई व्यक्ति डिसीडेंट है तो उसको आप बार कर सकते हैं, ठीक है। और डिसीडेंट जो वर्ड है एक एडजेक्टिव है और लेजिस्लेटर जो है उसके साथ ये पूरे तरीके से फिट है। तो इस तरीके से आपको अपने आंसर्स को लगाना होता है। यहाँ पर सही आंसर होगा इसका dissident. The Supreme Court barred nine dissident Congress leaders या Congress legislators from participating in the confidence vote, ठीक है। तो यदि वो पहले से ही डिसीडेंट हैं तो वो कॉन्फिडेंस वोट में पार्टिसिपेट क्यों करेंगे। तो इस तरीके से आपको अलग-अलग पैरामीटर्स पर उस वर्ड को थोड़ा सा देखना है और जब आप पूरे तरीके से श्योर हो जाएँ तभी उसका आंसर आपको लगाना है। यहां पर हम देखते हैं nothing is so to a nation as a stream of self partiality and the total want of what others will naturally hope और फियर। देखिए यदि किसी कंट्री के अंदर वांट है, वांट है मतलब कमी है, किस चीज की कमी है कि हम दूसरों के बारे में, मतलब जो वहां के जो सिटीजन्स हैं वो क्या सोच रहे हैं या क्या होप कर रहे हैं उसके बारे में हम नहीं सोच रहे हैं, उनके कंसर्न क्या है, तो वो चीज़ बहुत कैसी हो सकती है, निश्चित रूप से हानिकारक हो सकती है, डेट्रीमेंटल हो सकती है। तो यहाँ पर डेट्रीमेंटल के इक्विवेलेंट एक वर्ड चाहिए और यहाँ पर आ, आपको कंसर्न या कंसिडरेशन के इक्विवेलेंट एक वर्ड चाहिए। और यहाँ पर आप एक थोड़ा सा लॉजिक और लगा सकते हैं कि टू के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है और ऑफ के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है। तो टू के साथ देखिए, टू के साथ एक तो फैटल जा सकता है, डेट्रीमेंटल के साथ भी टू आता है। तो फैटल से हम देखते हैं fatal, nothing is so fatal to a nation, मतलब कोई भी चीज़ इतनी ज़्यादा घातक नहीं है जितनी कि, आ, ये है। Nothing is so fatal to a nation as an extreme of self partiality and the total want of, fatal के साथ कंसिडरेशन वर्ड लगा हुआ है इसमें, तो कंसिडरेशन वर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि हम लोगों के कंसिडरेशन की ही इसमें बात कर रहे हैं कि दूसरे लोग क्या होप कर रहे हैं, क्या फियर कर रहे हैं, उसको हम कंसिडर नहीं कर रहे हैं। तो ये चीज़ काफ़ी फैटल हो सकती है कंट्री के लिए। तो यहाँ पर सी इसका सही आंसर आपका होगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। It was through the second world war that Russia herself increased in power and wealth and prestige. It was through the second world war, मतलब ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हुआ, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान हुआ, दैट क्या हुआ उसके बाद आगे बताया है दैट रशिया हर सेल्फ, कल कंट्री के लिए हम हर सेल्फ लगा सकते हैं, increased in power and wealth and prestigious. Russia ने अपने आप को देखा। It was through the second world war that Russia, Russia ने अपने आप को नोटिस किया या देखा या विटनेस किया, ये सारे वर्ड इसमें आ सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक ऐसा वर्ड चाहिए कि वो इंक्रीज हुआ, रशिया की जो पावर है वो इंक्रीज हुई किस चीज़ में, पावर में, वेल्थ में और प्रेस्टीज में। तो यहाँ पर पावर को, वेल्थ को और प्रेस्टीज को मॉडिफाई करने वाला एक वर्ड आपको चाहिए। ठीक है, तो एबंडेंटली आ सकता है, गलीबल नहीं आ सकता, डिमांड नहीं आ सकता, इन्फ्लुएंस नहीं आ सकता यहाँ पर। ठीक है, इसमें से दो आ सकते हैं। एबंडेंटली, यहाँ पर एक ऐसा वर्ड चाहिए जो पावर, वेल्थ और प्रेस्टीज को मॉडिफाई करे। तो एबंडेंटली इन पावर आप बोल सकते हैं, प्रोडिजियसली इन पावर भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर सौ वर्ड भी वैसे सही हो सकता है, लेकिन विटनेस सही होगा क्योंकि, क्योंकि सौ जो वर्ड है वो ह्यूमन ओरिएंटेड वर्ड है, तो विटनेस कहना यहाँ पर सही होगा और सी इसका सही आंसर आपका होगा। It was through the second world war that Russia witnessed herself increased prodigiously, मतलब impressively in power and wealth and prestige. ठीक है, इस तरीके से सी यहां पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन सिक्स देखते हैं। Unwillingness among the society to, to change has also been one of the reason the plastic bags to be used. Unwillingness among the society to, to यहां पर हम क्या लगा सकते हैं, देखिए यहां पर लिखा है अनविलिंगनेस, किसी चीज को करने की अनिच्छा है लोगों के अंदर। Unwillingness among the society to, अब यहां पर हम एक वर्ड लगा सकते हैं, थोड़ा सा इसका मीनिंग आपको देखना पड़ेगा। और यहां पर हम बोल रहे हैं one of the reasons that plastic bag to be used. यहां पर एक्चुअली हम सेंटेंस में ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि प्लास्टिक बैग्स जो हैं, पॉलीथीन बैग्स जो हैं, उस पर गवर्नमेंट बैन लगाने की कोशिश करती है, लेकिन वो हमेशा यूज होते रहते हैं, उस पर कभी भी बैन नहीं लग पाता है। तो उसका रीज़न यहाँ पर बताने की हम कोशिश कर रहे हैं। तो unwillingness among the society to change यहाँ पर हो सकता है, to change, unwillingness among the society to, to accept change, to accept change सही रहेगा यहाँ पर। To accept change has also been one of the reasons that plastic bag, plastic bags लगा है यहाँ पर, तो कंटिन्यू ही आएगा। ठीक है, यानी यहाँ पर एक वर्ब आपको चाहिए, आ, प्लास्टिक बैग प्लास्टिक बैग्स लगाए तो यहाँ पर एक ऐसी वर्ब चाहिए जिसमें एस नहीं हो, ठीक है। तो कंटिन्यू में एस भी नहीं है और मीनिंग के हिसाब से भी सही है, तो कंटिन्यू यहाँ पर सही हो जाएगा। अब यदि इसको फिल करके आप देखें तो आपका जो आंसर आएगा वो सही आएगा। Unwilling, unwillingness among the society to accept change has also been one of the reasons the plastic bags continue to be used. ठीक है, तो यहां पर आपका सही आंसर होगा सी। उसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7, Delhi is reeling under scorching heat coupled with acute. देखिए दिल्ली रीलिंग अंडर का मतलब होता है कि वो उस चीज को फेस कर रही है, कोई चीज को फेस कर रही है। तो दिल्ली इज रीलिंग अंडर मतलब उस चीज को वो फेस कर रही है, उस चीज को भुगत रही है। Reeling under scorching heat, scorching heat मतलब ऐसी हीट जो आपको झुलसा दे, उसको हम बोलते हैं स्कॉर्चिंग हीट। ठीक है, तो इसमें क्या हो सकता है, कपल्ड विथ एक्यूट, मतलब एक्यूट का मतलब बहुत सीवियर। तो उसमें दिल्ली में एक स्कॉर्चिंग हीट पड़ रही है, तो वहां यहां पर क्या हो सकता है, यहां पर क्या हो सकता है, Delhi is reeling under scorching heat coupled with acute, तो यहां पर वाटर एंड पावर कट्स। ठीक है, तो वाटर एंड पावर कट्स की जब परेशानी होगी तभी उसमें, अ, लोगों को परेशानी होगी। ठीक है, जब इसकी कमी होगी तभी लोगों को परेशानी होगी। तो यहाँ पर कमी से रिलेटेड एक वर्ड चाहिए आपको, तो कमी से रिलेटेड एक वर्ड है स्कैरसिटी। ठीक है, तो Delhi is reeling under scorching heat coupled with acute scarcity. Scarcity के बाद वैसे भी हम ऑफ लगाते हैं। Scarcity of water and power cuts that has thrown normal life out of gear, जिसने नॉर्मल लाइफ को तितर बितर कर दिया, आउट ऑफ गियर कर दिया है। तो इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा स्कैरसिटी और थ्रोन। ठीक है, शंड का मतलब होता है कि किसी चीज से बचना, शन एस एच यू एन, और विवेसिटी का अर्थ, अर्थ होता है लाइफ या चीयरफुलनेस। चेस का अर्थ होता है पीछा करना, लॉन्च का अर्थ होता है शुरू करना, नॉर्मलसी का अर्थ होता है नॉर्मल सिचुएशन, और रेरिटी का अर्थ भी कमी होता है, लेकिन रेरिटी के साथ चेज्ड वर्ड जो है वो नहीं जाएगा। यहां पर हम कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। Ever since elephants were from circus, performers have been their lives in stunts. अब फर्स्ट में बैंड, सारे ऑप्शंस में बैंड दिया है, और सेकंड में थोड़ा सा ऑप्शन लगाना पड़ेगा हमको। Their lives performers have been, यहां पर एक आईएनजी फॉर्म की वर्ब चाहिए, तो सारी सारी वर्ब्स आईएनजी फॉर्म की हैं। देयर लाइफ्स, अब देखिए यहां पर ये है कीवर्ड देयर लाइफ्स। परफॉर्मर्स जो होते हैं, जो स्टंट करते हैं, वो अपनी लाइफ के साथ क्या करते हैं, वो अपनी लाइफ को रिस्क करते हैं। ठीक है, तो रिस्किंग ही यहां पर सही आंसर हो सकता है, बाकी के आंसर सही नहीं हो सकते। तो डी बैंड और रिस्किंग यहां पर इसके सही आंसर होंगे।
तो ये कुछ क्वेश्चंस मैंने फ्लर्स के यहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं। ये क्वेश्चंस आपके बैंक Clerk एग्जाम के लिए ज़्यादा यूजफुल रहेंगे। और इस समय हालांकि जब से 20-20 मिनट का जो विंडो क्रिएट हुआ है, BANK PO एग्जाम्स में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और आपको कॉन्सेप्ट्स अपने क्लियर करना है और अपनी वोकेबलरी को स्ट्रॉन्ग करना है। यदि कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हैं, इंग्लिश को आप समझते हैं और वोकेबलरी आपकी अच्छी है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप पूरी एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.